बेलाऊच धोदेनी रहगदा माने अपना लड़की के बेलाऊच रखदू एक मईना के बाद आमार पतो पीगनेट्र के पोता पोता आउस पोता पोता हाँ पुड़ा बिल्कुल साहिए तोना तम मलबक वरी का कहत रहे हैं लूग बाजिने नुग कोई और का कोई बाजिन को ना रहे हमरा दमाद के रहे शमासिया एकि बड़ी डेंजर एक्सीडेंट वह रहा है बारे तेरे लाख रुपया लागा लगा लगा दमाद के आपना लड़की की बलाउच रखते हैं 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 हैं ना लड़की की बलाउच रखते हैं तो हुआउच हैं को जोट की बलाउच रखते हैं धेखिए की बहुत बड़ी बात है कि अस्तन केंशर जो होता है अस्तन केंशर से एक महिला परी थी और सब ही जगा, सब ही डक्टरों को दिखाई लेकिन ठीक नहीं हुआ लेकिन बाबा के दर्बार में, माता के दर्बार में इन्होंने अपना मस्तक्त्रे का और इनकी जो फरियाद थी माता ने सुना बाबा ने उस भभूत को दिया उस अच्छत को दिया और इनका जो अस्तन का कैंसर है वो ठीक हो गया जो मैं बोल रहा हूं सही बोल रहा हूं अच्छा आप डॉक्टर के पास दिखाई देखिये बहुकिन बना महावीरी केंसर केंसर में इसा की केमरामेंन से ने सब्सक्रा कहीं द्खाई लेकिन वाला हुआ छेमत्कार की बात है अद्भूद है इसको सक्षात हम कह सकते हैं कि भागवान का स्वरूप मान लिजिए कि यहां पर है और माता सक्षात लोगों को दर्सन भी दे रही है और सक्षात इनका निवारन कर रही है कहीं न कहीं बहुत बड़ी बात है अच्छा एक बात बता है यह जब आप यहां पर आएं तो आपको विश्वास था कि यहां पर हम आएंगे तो ठीक हो जाएगा हाँ पुड़ा विश्वास हो गया है उसाब पबलिक का देखकर पहले से लोगे आप आते थे बहुत ज्यादा आदमी आते थे आचा कई से मतलब बाबा ने आपको क्या दिया कि आपका लेकिन एक साल का बाबा गरांटी लिया और छे महिना में खतम कर दिये हैं छे साल से आप परतारी थे पिरित थी लेकिन आपको ठीक नहीं होता था दरदर की ठोकरे खा रही थी बाबा के दरबार में आते सब ठीक हो गया